आजादी के 68 साल के बाद भी अकार्ट्य सत्य के समान स्थापित है रास्ट्र पिता महात्मा गांधी का कथन भारत अपने गावों में बसता है इसी कथन को साकार रुप देता महारास्ट्र में पूने से करीब 115 किलो मेटर की दूरी पर जिला एहमद नगर का एक गांध हिवरे बाजार कहते हैं हर वर्तमान का अपना एक अतीत होता है असी के दशक में हिवरे बाजार के बाशिन्दों की जिंदगी में संघर्ष ही संघर्ष था कारण था शेत्र के विशम प्राकृतिक सनरचना और भौगोलिक स्थिति इस गाव में कूच नहीं था ना पीने को पाणी ना स्वाच की सुईदा बहुत सारी परिशानी करके लोग गाव छोड़के शिहर जा रहे थे पहला काम हमने यह किया कि वाटर शेट का काम किया शेत्र के स्थिति देखते हुए सरकार ने वाटर शेट कारिक्रम को यहां लागो किया और फिर ग्राम पंचायत की संजीत की और ग्राम वासियों की सक्रिय भागिदारी से स्थिति में बदलाव की संकेत मिलने शुरू हुए गाउं हिवरे बाजार अपने धुंदले अदीद से उबर चुका है आज यहां जिन्दगी में तरक्की और खुशाली के रंग है गाउं में सडक, सीवर, बिजली पानी जैसी सभी बुनियादी सुक्सों विधाये हैं जो किसी भी विकसित शेत्र की जरूरते होती है आईए, हम क्रम से इनी का आकलन करने की कोशिश करते हैं गाउं में आप कहीं पर भी चले जाईए, गंदगी का नाम और निशान भी नहीं मिलेगा यहां के बाशिन्दे, घर तु साफ करते ही हैं, घर के बाहर और आसपास की सफाई को लेकर भी कोता ही नहीं बरतते हर घर में शवचाले हैं, गाउं का गंदा पानी सीवर से नाले तक पहुँचता है साफ सफाई को लेकर पूरी तरह से निश्चिन्त ग्राम पंचायत का खुला एलान, एक मच्छर लाओ, सौ रुपे ले जाओ यहां घर-घर तो पाने पहुचता ही है, साथ ही, टैंकर के द्वारा आसपडोस के गाउं में भी पेय जल आपूर्ती की जाती है इससे गाउं को अतिरिक्त आमदनी भी होती है गुजरात राज्य के समान, यहां भी खेती के अलावा, डेरी व्यवसाए, ग्रामवासियों की तरक्की का एक बड़ा कारण है इलाखे की भावगोलिक विशमता का अंदाजा भली भाती लगा चुके ग्रामवासी क्षेत्र की हरियाले को लेकर सजग है नतीजा यहां तीन लाग से अधिक विक्षों के लिए पौधा रोपन किया गया है जिसके कारण शेत्र की काया पूरी तरह से बदल चुकी है गाउं हिवरे बाजार में प्रात्मिक पाठशाला भी है और हॉई स्कूल भी उच्चस्तरिय शिक्षास्तर और अनुशासन का अध्भुत संगम यहां हर जगा नजर आएगा यही कारण है कि यहां के स्कूलों में 40 प्रतिशत से अधिक छात्र छात्राएं आस पास की गाउंवों से आते हैं बच्चों की अपने बैंक अकाउंट भी है छोटी छोटी बचत भविश्य के प्रती निश्चिन्तिता गाउं हिवरे बाजार की ग्राम पंचायत और ग्राम सभा के सदस्य एक दूसरे के पूरक है सभी निर्ने आपसी सहमती से लिए जाते हैं हिवरे बाजार की उपलब्धियों को लेकर चर्चा का आलम ये है कि आस पास से ही नहीं विभिन्न राज्यों से भी आगंतुकों का आवागमन यहां निरंतर जारी रहता है ग्राम पंचायत के कक्ष में हो रही ये मीटिंग महिला मंडल की है गाउं में महिलाओं के बहुत से स्वयम सहायता समोश सक्रिय है जिनके कारण महिलाओं का आत्म विश्वास बढ़ा है मजबूत घर परिवार और मजबूत समाज की सनरचना के लिए ये ज़रूरी भी है हिवरे बाजार के उपस्वास्थे केंद्र में चिकित्सक और स्वास्थ कर्मी अपने कर्तव्यों के प्रती पूरी तरह से सजग है विशे शुरूप से गर्भवती महिलाओं की स्वास्थ जांच आदनक चिकित्सा उपकरण और सुरक्षित प्रसव के लिए बेहतर इंतजाम यहां मौजूद है अतीत में जो गाउं कभी अपने ग्रामवासियों के पलायन का मुग गवा था आज वही गाउं अपने सम्रिध्धी के कारण अन्य लोगों के लिए रोजगार का कारण बन रहा है गाउं में BPL परिवारों की संख्या मात्रत तीन है कभी गाउं से पलायन कर शेहर गए लोग अब गाउं वापस आ चुके हैं यहां आकल गिर गया था पानी नहीं था कुछ नहीं था जमीन काफी तेलिकिम उसको यह जो साधन एवो नहीं थे न हम लोग के बाद फिर हम लोग बंबाई पोई थे वाटर सेट का काम चादू हो गया इजर अजरा हर्याली दिखने लगी पानी होने लगा इजर फिर हमार गाउं हिवरे बाजार में एक अकेला मुस्लिम परिवार हबीब भाई का है और उनके लिए भी यहां मस्जिद का निर्मान किया गया है गाउं में आपसे सोहार्द और मेल जोल का वातावरण है फुरसत के समय जब गाउं वाले एक होकर बैठते हैं तो सुर से सुर मिल ही जाता है हिवरे बाजार की ग्राम पंचायद अपने ग्राम वासियों के अधिकारों को लेकर पूरी तरह से सजग है ग्राम पंचायद भवन में ही बैंक आफ महरास्टर की शाखा है और एटियम जैसी सुविधा भी यहां के वाचनाले में प्रमुक पत्रिकाएं और अख़बार नियम से आते हैं ताकि ताज़ा तरिन समाचार और सुचनाएं ग्राम वासियों तक नियमित रूप से पहुचती रहें आज जबकि सांसत आदर्श ग्राम योजना का शुभारंब होने जा रहा है हिवरे बाजार एक आदर्श गाव की रूप में अन्य ग्रामिन शत्रों के लिए मार्क दर्शक की भूमिका निभा रहा है